डियर फ्रेंड्स, क्लास नाइन का English का क्वेश्चन पेपर देख रहे हैं हम, जिसमें सेकंड टेस्ट का पेपर है आपका। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसके सॉल्यूशन को, और आपके सारे विषय को इसी तरह से सॉल्यूशन करके इसी video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नाइन्थ क्लास की जो प्लेलिस्ट है उसमें आप देखेंगे तो सारे विषय आपको मिल जाएंगे। समय पर अगर आपने नोटिफिकेशन का आइकन दबा रखा है तो आपको समय समय पर आपके जो भी सब्जेक्ट अपलोड किए जा रहे हैं उनके भी आंसर्स मिलते रहेंगे। तो यहाँ पे स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। How many members were there in Kezia's family? कितने फैमिली मेंबर्स थे? तो चार फैमिली मेंबर्स थे। What will Kezias make for a gift? उसने गिफ्ट के लिए क्या बनाया था? तो एक पिन क्वेश्चन बनाया था। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। Who was Einstein's new born sister? तो उसको माजा उसने नाम दिया था। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद में आते हैं, कभी कभी वो पूछ लेता है कि क्या नाम था उसका, तो माजा था। उसके बाद में to whom did Einstein write a letter? तो अमेरिकन प्रेसिडेंट को उसने एक लेटर लिखा था। उसके बाद पांचवा क्वेश्चन है, who was Mister Kalam's father? तो जैनुलाब्दीन जो थे वो थे जैनुलाब्दीन, ठीक है, ये ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया आपसे, how many close friends does Kalam has? तो कलाम के तीन खास दोस्त थे, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, जो कि एक तो मंदिर में पुजारी था, दूसरा आपका उन पुजारियों तक पहुंचाने वाले, पहुंचने वाले लोगों के लिए पर्यटन स्थल में चला गया था, और तीसरा है कैटरिंग, रेलवे में कैटरिंग का काम करने लग गया था। उसके बाद में सातवां जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया आपसे, the poem the road not taken is composed by, किसके द्वारा है? तो रॉबर्ट फ्रॉस्ट द्वारा है, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद में don't know father to whom does I refer to, तो यहाँ पर आई जो रेफर है वो यहाँ पे मिसप्रिंट सा है, उसमें आपको दिक्कत नहीं है, केजिया जो है उसके लिए रेफर है। उसके बाद में आई नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, इसको वैसे दिया तो इसी तरह से है, आप चाहें तो इसको भी बिल्कुल सही मान सकते हैं। इसके बाद में नौवां क्वेश्चन है, an open space in room to burn fire is called, यानी कि एक ओपन स्पेस एक रूम जैसा होता है जहाँ पर फायर यानी कि आग लगा सकते हैं, तो उसको क्या कहा जाता है? तो फायर प्लेस कहा जाता है। उसके बाद में दसवां क्वेश्चन है, a person who sells meat is called, तो जो मीट बेचते हैं, जो मुर्गा बेचते हैं, जो बकरा बेचते हैं, उनको क्या बोलते हैं? बूचर बोलते हैं। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद में नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, फिल इन द ब्लैंक्स वाला, तो the earth dash round the sun, तो जब भी प्राकृतिक घटनाएं है वो हमेशा एस ई आई एस के साथ लगेंगी, तो यहाँ पे रिवॉल्व्स आ जाएगा, ठीक है, रिवॉल्व्स, तो यहाँ पर आपका ऑप्शन क्या आ जाएगा? डी ऑप्शन सही आ जाएगा। उसके बाद में बारहवां जो क्वेश्चन है, my mother's always dash to the temple in the morning. अब यहाँ पे ऑलवेज की बात आ रही है तो भी यहाँ पे मैंने जैसे बताया प्रेजेंट में जो भी काम होते हैं वो गो एस ई आई एस के साथ संपन्न होते हैं, तो यहाँ पे गोज आ जाएगा, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। There are clouds in the sky so it dash rain today, तो यहाँ पर बोल रहा है कि यहाँ पे बहुत सारे क्लाउड्स हैं, यानी कि क्लाउड्स मतलब क्या है आपके आसमान में बादल हैं तो क्या हो सकती है, बरसात हो सकती है, तो might, it might, it might rain today, ठीक है, इट माइट रेन टुडे में बरसात हो, अगर माइट नहीं होता ऑप्शन में तो आपको मे लिखना होता, ठीक है। तो यहाँ पे ध्यान रखना है आपको माइट लिखना है। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसकी बात करें तो यहाँ पे पूछा गया है the rich dash help the poor, तो यहाँ पर आ जाएगा, बहुत अच्छा वर्ड है, कौन सा आएगा, rich should help the poors, ठीक है, उन्हें करना चाहिए। और उसके बाद में you dash have a licence to drive a vehicle, तो यू मस्ट, आपको पास होना ही चाहिए, तो वहाँ पे मस्ट आ जाएगा, जो चीज़ होगी ही होगी वहाँ पे मस्ट होना है। Fill in the blanks with the suitable determiners से आपको भरना है इसको। तो यहाँ पर today Tommy found dash real book, तो रियल बुक फाउंड किया है, डैश में है, तो इसमें आपका डिटर्मिनेटर आ जाएगा ए, ए रियल बुक। उसके बाद में आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, he is dash best boy of your school, तो ही इज़ द बेस्ट, ठीक है, he is the best, the best, the best, ठीक है। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया आपसे fill in the blanks with the correct options, तो he jumped dash the river, तो इनटू द रिवर, ठीक है, क्योंकि नदी में कूदा। उसके बाद में आते हैं उन्नीसवें क्वेश्चन में, I have been living in Jaipur dash, कब से, सिंस या फॉर, तो यहाँ पे जब से हमारे पास समय निश्चित टाइम दिया हो तो सिंस लगा देते हैं, ठीक है। फॉर जब लगाएंगे जब हमारे पास अनिश्चित समय हो, ठीक है। उसके बाद आते हैं नेक्स्ट बीसवें क्वेश्चन में, he goes to school dash foot, तो वो किसके द्वारा जाता है, ऑन फुट नहीं लिखोगे, पैरों पर बोले तो बाई फुट, ठीक है, पैरों के द्वारा, ठीक है, ऑन फुट नहीं, पैरों पर नहीं, ठीक है, पैरों के द्वारा तो बाई आएगा, ये ऑप्शन इसमें करेक्ट हो जाएगा। तो ये है आपका क्वेश्चन पेपर। अगर आप अपने कोई भी क्वेश्चन पेपर अर्धवार्षिक का या मंथली टेस्ट का भेजना चाहते हैं सॉल्यूशन के लिए तो eight four six nine zero double two five six eight ये नंबर है। इस नंबर पे आप कभी भी अपना क्वेश्चन पेपर जो है पीडीएफ के रूप में या फ़ोटो खींच के साफ-साफ इस नंबर पे आप व्हाट्सएप करेंगे तो आपका जो है सॉल्यूशन बना दिया जाएगा, चाहे आपका अर्धवार्षिक पेपर हो, मंथली टेस्ट पेपर हो या फिर आपका ईयरली पेपर हो। ध्यान रखना है आपको, इस नंबर को नोट कर लें, आपके हमेशा काम आएगा। और उन पेपर्स को आप भेजने से पहले बिल्कुल साफ फ़ोटो खींचें या पीडीएफ बना के भेजें, जैसे कि ये पेपर किसी ने भेजा था, मैंने आपको सॉल्व करके दिखाया। मैं कंप्लीट सॉल्यूशन दूंगा, आपको घबराने की जरूरत नहीं है। अगर बड़े क्वेश्चन है तो भी चलेगा, लेकिन प्रिंटेड पेपर होना चाहिए, इसी साल का होना चाहिए। तो इस नंबर पे आप उसको भेज सकते हैं। Thank you very much, have a good day.